सो हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का एक और नए वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि कैसे आप अपने एप्लीकेशन के अंदर प्रोफेशनल सर्च सिस्टम लगा सकते हो। सो, जैसे कि आप जानते हो, मैंने पिछले कुछ वीडियो के अंदर आपको फायरबेस के साथ कॉलिंट्री लिस्ट व्यू को कनेक्ट करवाना सिखाया था और साथ ही साथ उसके अंदर गाइस हमने एक बहुत बढ़िया तरीका बताया था, जो स्प्लिट वाला तरीका है उसको बताया था, जिसको आप फायरबेस के अंदर इस्तेमाल कर सकते हो। सो, अगर आपने वो तीन वीडियो नहीं देखा तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रहा हूँ उस वीडियो का, ज़रूर से जाकर उन सभी वीडियो को देख लो, ठीक है। क्योंकि उस सभी वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आप फायरबेस के अंदर डाटा को एप्लीकेशन के अंदर से ही अपलोड कर सकते हो और साथ ही साथ फायरबेस के अंदर से डाटा को कॉल करके कैसे एप्लीकेशन के अंदर कॉलिंट्री लिस्ट व्यू के अंदर शो करवा सकते हो। सो, आज मैं उसी प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया हूँ और यहाँ पर मैंने गाइस एक सर्च सिस्टम ऑप्शन भी लगा दिया है, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल भी है, ठीक है। और इसका काफ़ी ज़्यादा डिमांड था, काफ़ी सारे सब्सक्राइबर दोस्त हमको कमेंट करके बता रहे थे कि कैसे हम इस एप्लीकेशन के अंदर सर्च ऑप्शन लगाए वो बताओ, ठीक है। सो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो हमने इसके अंदर सर्च ऑप्शन एक लगा दिया। सो यहाँ पर सर्च का आपको आइकन दिखेगा। सो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पर सर्चिंग का एक टेक्स्ट बॉक्स खुल गया, जो कि देखने में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। सो अगर मैं यहाँ पर कोई भी एक चीज़ सर्च करूँ, जैसे कि इंडियन सर्च करता हूँ, तो देखो इंडियन के रिलेटेड जो भी है वो गाइस यहाँ पर हमको शो हो रहा है अभी, ठीक है। सो ऐसे करके गाइस हमने इसका जो सर्च सिस्टम है इसको गाइस बना लिया है। आप इसको कैसे आप ब्लॉग के अंदर क्रिएट कर सकते हो उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलो यार वीडियो को मैं शुरू करता हूँ। और साथ ही साथ अगर आप इसका जो APK File है इसको टेस्ट करना चाहते हो, सो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर इस APK File का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से जाके इजीली टेस्ट कर सकते हो इसको और आपका ओपिनियन मुझे बता सकते हो कि कैसा लगा आपका ये एप्लीकेशन, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आप इसका ये फाइल डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको हमारा ऑफिशियल एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा, उसके अंदर हमने इसका यह फाइल जो डाल दिया है। अब चलो गाइस कैसे इसको क्रिएट करते हैं मैं आपको वो बताऊंगा, तो वीडियो को शुरू से लेकर तक देखना। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन वीडियो को पूरा देखना, ठीक है। और साथ ही साथ अगर वीडियो को पसंद आ जाता है तो लाइक भी करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस चलो यार वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो हम यहाँ पर पिछले प्रोजेक्ट को ओपन कर लिया है, ठीक है। सो अब गाइस यहाँ पर हम टाइटल बार क्रिएट करेंगे सबसे पहले। तो सबसे पहले मैं स्क्रीन वन पे क्लिक करके जो है हमारा हमारा जो मेन टाइटल बार है इसको गाइस सबसे पहले मैं इनविजिबल कर देता हूँ। सो टाइटल विजिबल इनविजिबल कर देता हूँ। उसके बाद गाइस मैं यहाँ पर एक टाइटल अरेंजमेंट दूंगा। तो यहाँ पर मैं एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट दूंगा जो कि होगा हमारा टाइटल अरेंजमेंट, ठीक है। सो इसका विड्थ मैं फिल टू पेरेंट कर देता हूँ और इसका जो एलिगेंट वर्टिकल है इसको मैं सेंटर करता हूँ। बैकग्राउंड कलर मैं ये वाला जो कर देता हूँ। अब इसके बाद गाइस इसको जो मैं ईज कार्ड कर देता हूँ, ठीक है, ताकि देखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगे, कार्ड व्यू की तरह यह शो हो, ठीक है। अब इसका रीनेम भी आप कर दो समझने के लिए, जैसे कि मैं यहाँ पर कर देता हूँ मेन टाइटल बार।
अब गाइस इसके अंदर गाइस हमको यहाँ पर एक टाइटल लेना होगा, साथ साथ यहाँ पर सर्च का एक आइकॉन लेना होगा, ठीक है। और जब भी यहाँ पर जो सर्च बटन पे क्लिक होगा तब मैं चाहूँगा जो हमारा टेक्स्ट बॉक्स टेक्स्ट बॉक्स है, ठीक है, वो गाइस विजिबल हो जाए। तो उसके लिए भी हमको अलग अलग अरेंजमेंट लेना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम टाइटल को और जो सर्च सर्च बट आइकन है उसको गाइस ऐड करूँगा। तो इसी वजह से गाइस मैं यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट लूँगा और इसका हाइट एंड विड्थ को फील टू पेरेंट कर दूंगा। और यहाँ पर जो बैकग्राउंड कलर है इसको गाइस मैं यहाँ पर नन कर देता हूँ और यहाँ पर जो एल आइकन वर्टिकल है इसको सेंटर कर देता हूँ। अब गाइस यहाँ पर मैं इस साइड पे थोड़ा सा गैप चाहता हूँ, तो इसी वजह से गाइस मैं यहाँ पर एक स्पेस ले लेता हूँ और स्पेस लेने के बाद इसका जो विड्थ है इसको मैं पिक्सल पे सेट कर देता हूँ, 14 पिक्सल सेट कर देता हूँ इसको। और अब गाइस मैं यहाँ पर एक लेबल लूंगा, ठीक है। तो इसका टाइटल आप कुछ भी दे सकते हो। सो इसके अंदर मैं दूंगा Colintree Listview With Firebase, तो ये वाला टेक्स्ट मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। इसका फॉन्ट को मैं बोल्ड कर देता हूँ और इसका जो टेक्स्ट कलर है इसको मैं व्हाइट कर देता हूँ, ठीक है। और गाइज आप इसका जो फॉन्ट साइज इसको हमको चेंज कर चेंज करना पड़ेगा। सो फॉन्ट साइज मैं यहाँ पर 18 कर देता हूँ, ओके। अब गाइज यहाँ पर ये जो हमारा मेन टाइटल बार इसका हाइट हमको सेट करना होगा, तो मैं हाइट सेट करना भूल गया था, तो यहाँ पर 60 पिक्सल में इसका हाइट कर देता हूँ, ठीक है। अब इसका जो यहाँ पर जो हमने लेबल लिया है, जो टाइटल का लेबल है उसका विड्थ मैं फिल टू पेरेंट करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो टाइटल का काम है वो गाइज यहाँ पर हुआ है। अब गाइज यहाँ पर मैं आइकॉन लूंगा, जो सर्च वाला आइकॉन है उसको लूंगा। तो इसके लिए गाइज मैं यहाँ पर एक लेबल का इस्तेमाल करने वाला हूँ और इस लेबल को गाइज मैं मटेरियल का जो फॉन्ट टाइप है उसके साथ लिंक करूंगा। तो सिंपली यहाँ पर मटेरियल आइकॉन्स लिख देता हूँ। उसके बाद गाइज यहाँ पर मैं मटेरियल आइकॉन्स का नेम देता हूँ, जैसे कि यहाँ पर सर्च आइकन यूज करने वाला हूँ, तो इस वजह से मैं यहाँ पर देता हूँ सर्च। सो ये जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमने जब भी सर्च लिखा तो गाइज यहाँ पर एक आइकॉन क्रिएट हो गया। सो ये मटेरियल आइकॉन से हमने लिंक किया तो इसी वजह से आया। तो यहाँ पर देखो मटेरियल आइकॉन का ये वेबसाइट है, ठीक है। सो यहाँ से आप कुछ भी आइकॉन का जो नेम है उसको कॉपी करके गाइज यहाँ पर पेस्ट करके, मतलब यहाँ पर पेस्ट करके उस आइकॉन को गाइज इस एप्लीकेशन के अंदर शो करवा सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर कंट्रोल एफ से सर्च सर्च करता हूँ। सो जैसे कि आप देख सकते हो गाइज यहाँ पर ये जो सर्च है तो ये वाला आइकॉन गाइज हमारे पास आ चुका है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप कोई भी आइकॉन को बुला सकते हो। तो इसका हमको फॉन्ट साइज अब चेंज करना होगा, तो इसका जो फॉन्ट साइज उसको मैं 25 कर देता हूँ। ओके, आप गाइस इसका जो टेक्स्ट कलर है इसको मैं व्हाइट कर देता हूँ, क्योंकि ये आइकॉन ब्लैक जैसा हो गया, तो इस वजह से इसका हाइट मतलब टेक्स्ट कलर इसको मैं व्हाइट कर देता हूँ। अब गाइस यहाँ से भी हमको थोड़ा सा गैप देना होगा। सो इसके लिए गाइस मैं यहाँ पर एक स्पेस लूँगा। सो यहाँ पर एक स्पेस ले लेता हूँ और इसका जो विड्थ है उसको गाइस मैं 14 पिक्सल कर देता हूँ, ठीक है। जैसा हमने यहाँ पर लिखा था वैसे सेम हमने यहाँ पर रख दिया, ठीक है।
अब इस लेबल को गाइज मैं क्लिकेबल करूँगा ताकि यहाँ पर क्लिक हो पाए। सो यहाँ पर रीनेम भी कर सकते हो सर्च बटन बोल के, तो हमने इसका रीनेम कर दिया सर्च बटन बोल के, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर ये जो हमारा टाइटल बार है ये बस हमको शो करवाने के लिए, ये जो टाइटल है इसको और ये जो सर्च आइकन इसको शो करवाने के लिए, ठीक है। अब जब भी इस पर क्लिक होगा तब मैं एक और अलग अरेंजमेंट के अंदर टेक्स्ट बॉक्स को शो करूंगा जहाँ पर यूजर सर्च कर पाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट हमने लिया है इसको मैं रीनेम कर देता हूँ टाइटल वन बोल के, ठीक है। इसको हमने रीनेम कर दिया, आप अपने हिसाब से रीनेम कर सकते हो। अब गाइज इसको मैं इनविजिबल करता हूँ यहाँ पर। उसके बाद गाइज मैं एक और हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट लूंगा जिसका height and width fill to parent करूंगा, जो लेआउट हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल इन दोनों को मैं सेंटर करूंगा। बैकग्राउंड कलर यहाँ पर मैं नन कर देता हूँ, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर गाइज हमको जो टेक्स्ट बॉक्स लेना होगा। सो आपने देखा होगा जब मैं एप्लीकेशन को टेस्ट करके दिखा रहा था आपको, तब टेक्स्ट बॉक्स के साइड के अंदर एक क्लोज का आइकॉन भी था, तो उसको भी हमको लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसी वजह से गाइज हमको यहाँ पर एक और हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट लेना होगा। सो इसका हाइट एंड विड्थ मैं फिर से फिल टू पेरेंट कर देता हूँ। अब गाइज इसका विड्थ जो है वो मैं गाइज फिल टू पेरेंट कर देता हूँ, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर जो एलिगेंट हॉरिजॉन्टल और ये एलिगेंट वर्टिकल इन दोनों को सेंटर सेंटर करके इसका जो बैकग्राउंड कलर इसको मैं व्हाइट कर देता हूँ, ठीक है। सो अब यहाँ पर मैं सबसे पहले ये जो अरेंजमेंट है इसका जो नेम चेंज कर देता हूँ टाइटल टू बोल के, ठीक है। सो उसके अंदर हमने एक और हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट लिया, टेक्स्ट बॉक्स को उसका आइकॉन को क्लोज आइकॉन को शो करवाने के लिए, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स का जो कंपोनेंट है वो ले लूँगा और साथ साथ एक और लेबल लूँगा जहाँ पर मैं क्लोज का आइकॉन लगाऊंगा, ठीक है। सो इसको भी मैं मटेरियल आइकॉन के साथ जोड़ देता हूँ, ये वाला जो लेबल है, ठीक है। और इस यहाँ पर मैं टेक्स्ट लिख देता हूँ क्लोज, ठीक है। सो यहाँ पर मटेरियल आइकॉन से ये आइकॉन यहाँ पर आ चुका है। अब इसका जो फॉन्ट साइज इसको मैं ट्वेंटी फाइव कर देता हूँ, ठीक है। अब गाइस यहाँ पर जो टेक्स्ट बॉक्स है इसका विड्थ मैं फिल टू पेरेंट कर देता हूँ और साथ साथ गाइस इसका बैकग्राउंड कलर मैं वाइट कर देता हूँ। और गाइज यहाँ पर हमको यहाँ पर हिंट देना होगा, तो हिंट में मैं लिख देता हूँ सर्च, और हिंट कलर में गाइज मैं यहाँ पर गिरे देता हूँ और भी अच्छा लुक देने के लिए। अब गाइज यहाँ पर इन दो साइड के अंदर हमको स्पेस लेना पड़ेगा ताकि ये और भी अच्छे से दिख सके। सो यहाँ पर मैं स्पेस लेता हूँ। तो ये जो हॉरिजॉन्टल एलिमेंट है इसके अंदर ही मैं ये ले रहा हूँ, ठीक है, देख सकते हो आप। और इसका जो विड्थ है इसको मैं ट्वेल्व पिक्सल कर देता हूँ। ठीक उसी प्रकार से गाइस यहाँ पर भी हमको एक स्पेस का कंपोनेंट लेना है और इसका विड्थ भी मैं ट्वेल्व पिक्सल पिक कर देता हूँ, ठीक है। सो यहाँ पर हमारा जो ये जो टेक्स्ट बॉक्स का काम है, डिजाइन का काम गाइस ये भी हो चुका है, ठीक है। सो यहाँ पर टाइटल टू और टाइटल वन हमारे पास आ चुका है, ठीक है। तो मैं टाइटल वन को यहाँ पर विजिबल करता हूँ और टाइटल टू को इनविजिबल करता हूँ, ठीक है। अब गाइस चलो ब्लॉक्स के अंदर चलते हैं, क्योंकि मेन काम हमको ब्लॉक्स के अंदर ही करना पड़ेगा, ठीक है। सो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर हम पिछला वाला ब्लॉक आपको अभी दिख रहा होगा यहाँ पर। सो अब हम सबसे पहले गाइस क्या काम करेंगे, सबसे पहले ये जब सर्च बटन पे क्लिक होगा तब गाइस जो हमारा टाइटल वन हमने यहाँ पर अरेंजमेंट लिया इसको इनविजिबल कर दूंगा मैं यहाँ पर, और टाइटल टू जो अरेंजमेंट है इसको विजिबल ट्रू कर दूंगा, ठीक है। On search button on click, तब गाइस मैं क्या करूंगा, जो टाइटल बार वन है उसको गाइस विजिबल फॉल्स कर दूंगा, ऑन विजिबल फॉल्स।
और जो टाइटल बार टू है उसको विजिबल ट्रू कर दूंगा। मतलब जहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स है, जो सर्च बॉक्स है, वह उसको मैं विजिबल ट्रू कर दूंगा, ठीक है। अब गाइस यहाँ पर आप एक और काम कर सकते हो, जब भी जो हमारा सर्च बार ओपन होगा, मतलब टाइटल टू एडमिन विजिबल होगा, तब गाइस आप कीबोर्ड को भी शो करवा सकते हो। सो यहाँ पर शो कीबोर्ड का हमको एक ऑप्शन मिलता है, शो कीबोर्ड, ठीक है, स्क्रीन वन शो कीबोर्ड। और साथ साथ गाइस यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स वन के अंदर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है request force. So show keyboard से पहले आपको रिक्वेस्ट फोर्स करना पड़ेगा। अब रिक्वेस्ट फोर्स करने से क्या होगा गाइस मैं आपको बता देता हूँ। सो यहाँ पर देखो गाइस मैंने यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स लिया तो आपको समझाने के लिए, और ये दो ये ये एक लाइन आप देख रहे हो वर्टिकल एक लाइन जो है वो गाइस एक बार ऑफ हो रहा है ऑन हो रहा है, तो ये होता है हमारा कर्सर। तो इस कर्सर को गाइस टेक्स्ट बॉक्स वन के अंदर विजिबल कर देगा और हमारा जो कीबोर्ड है उसको गाइस विजिबल कर देगा, ठीक है। तो इससे इससे क्या होगा, डायरेक्टली हमारा कीबोर्ड ओपन हो जाएगा और यूज़र वहाँ से ही सर्च कर सकता है, ठीक है। सबको समझ में आ गया होगा। अब गाइज हम आप मेन टॉपिक को बढ़ते हैं। सो उससे पहले गाइज मैं एक और चीज़ कर लेता हूँ, जब बैक प्रेस होगा तब मैं चेक करूँगा कि जो टाइटल टू है, मतलब जो गाइज सर्च बार है वो वो गाइज विजिबल है कि नहीं, मैं सबसे पहले चेक करूँगा। अगर है तो उसको इनविजिबल करके टाइटल वन को विजिबल कर दूंगा, ठीक है। सो यहाँ पर ऑन बैक प्रेस का ब्लॉक यहाँ पर है। सो यहाँ पर मैं एल्स if का कंडीशन लूंगा, इफ जो गाइज हमारा टाइटल बार टू है वो guys is is equal to visible है, ठीक है। अगर विजिबल है तब गाइज मैं टाइटल टू को इनविजिबल कर दूंगा, विजिबल फॉल्स, और टाइटल बार जो वन है उसको विजिबल ट्रू कर दूंगा, ठीक है। Title bar one on visible true, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर मैं एक और वेरिएबल लूंगा, क्योंकि यहाँ पर देखो ये जो लिस्ट हमने यहाँ पर ऐड किया था, ये जो लिस्ट है हमने यहाँ पर ऐड किया था, ठीक है। सो इस लिस्ट को हमको बाहर भी एक बार चाहिए सर्च करने के लिए, ठीक है। सो इस वजह से यहाँ पर हमने इसको इनिशियलाइज लोकल लिस्ट के अंदर लगाया है, तो ये काम नहीं करेगा बाहर, तो इसी वजह से मैं मैं यहाँ पर ग्लोबल वेरिएबल लेता हूँ। इसका नाम आप कुछ भी दे सकते हो, मैं देता हूँ मेन लिस्ट फॉर सर्च, ठीक है। और इसको मैं क्रिएट एम्प्टी लिस्ट कर देता हूँ। ओके, अब गाइस जो हमने लिस्ट इसके अंदर ऐड किया था तो सेम उसी लिस्ट को मैं इस वेरिएबल के अंदर भी स्टोर करूँगा, ठीक है। तो हमने स्टोर कर लिया, ठीक है। अब गाइज यहाँ यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर गाइज मैं यहाँ पर ऑन टेक्स्ट चेंज का काम करूँगा। जब भी टेक्स्ट बॉक्स वन के अंदर कोई भी टेक्स्ट डाला जाएगा तब गाइज मैं जो चेक करूँगा कि यूज़र ने जो टेक्स्ट इस टेक्स्ट बॉक्स वन के अंदर डाला है वो इस लिस्ट के अंदर है कि नहीं, मैं चेक करूँगा। अगर है तो Colintree लिस्ट व्यू के अंदर उस लिस्ट को शो करवाओ, अगर नहीं है तो कुछ भी मत करो, ठीक है। सो इसके लिए गाइज मैं यहाँ पर हमको एक और लिस्ट जो है क्रिएट करना पड़ेगा, तो इसी वजह से गाइज मैं यहाँ पर इनिशियलाइज लोकल वेरिएबल ले लेता हूँ, इसका नाम देता हूँ सर्च लिस्ट। उसके बाद गाइज इसको मैं गाइज क्या करूँगा, क्रिएट एम्प्टी लिस्ट कर दूंगा, ठीक है। और इसके बाद इसके बाद गाइज मैं यहाँ पर फॉर ईच आइटम का जो ब्लॉक है वो गाइज लूंगा। तो गाइज ये ब्लॉक क्या करेगा गाइज, किसी भी लिस्ट के अंदर से सभी मतलब सभी लिस्ट को ये एक बाई एक एक बाई एक चेक करता रहेगा, ठीक है। इसका यही काम है, हर एक लिस्ट को यहाँ पर देखो लिस्ट हमको देना पड़ेगा, तो किसी भी लिस्ट को मतलब जितने तक लिस्ट का लेंथ है सौ दो सौ सभी लिस्ट को ये एक ही बार में चेक कर सकता है। इसी ब्लॉक का ये, ये ब्लॉक का यही खासियत है, ठीक है। सो ये क्या करेगा, इस लिस्ट के अंदर से जब भी टेक्स्ट बॉक्स वन के अंदर कोई टेक्स्ट डाला जाएगा तो इस लिस्ट को जो हमने यहाँ पर क्रिएट किया था इस लिस्ट को चेक करेगा कि जो यूज़र ने टेक्स्ट बॉक्स वन के अंदर डाला है वो इस लिस्ट के अंदर है कि नहीं, ये चेक करेगा। तो इसके लिए गाइस मैं यहाँ पर इफ देन का कंडीशन लूंगा, इफ कंटेंट टेक्स्ट पीस, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एक और ब्लॉक लेना है, ये जो आप केस है इसको डाउन केस करो, उसके बाद इसको डुप्लीकेट करो। अब गाइज ये डाउन केस क्या करेगा गाइज, जो हमारा मतलब कैपिटल पे जो भी वर्ड रहेगा उसको स्मॉल लेटर पे कर देगा, ठीक है। तो सर्च करने में और भी ज़्यादा आसानी होगी, ठीक है। अब गाइज यहाँ पर हमको टेक्स्ट और पीस देना है, ठीक है। सो सबसे पहले हमको टेक्स्ट देना है, तो टेक्स्ट होगा ये और पीस होगा गाइज टेक्स्ट बॉक्स वन का टेक्स्ट, ठीक है। मतलब इस आइटम के अंदर अगर टेक्स्ट बॉक्स वन के अंदर जो भी टेक्स्ट डाला हुआ है वो है, तब गाइज ये क्या करेगा, एक और लिस्ट क्रिएट करेगा, add add item to list. तो हमने यहाँ पर लिस्ट ऑलरेडी क्रिएट करके रखा हुआ है, एक एम्प्टी लिस्ट। तो इस लिस्ट के अंदर जो भी आइटम रहेगा उसको ऐड कर देगा, ठीक है। सो और जब भी टेक्स्ट बॉक्स के अंदर टेक्स्ट डाला गया तभी गाइज ये लूप काम करेगा, ठीक है। अब गाइज हो गया गाइज लिस्ट क्रिएट हो गया सर्च लिस्ट। अब इसके बाद गाइज जो हमारा Colintree Listview है उसके अंदर गाइज शो कर देगा। तो यहाँ पर सेट लिस्ट का आपको एक ऑप्शन मिलता है, तो इस सर्च लिस्ट को गाइज आपको यहाँ पर लगाना है, ठीक है। सो हमारा गाइज यहाँ पर जो काम है वो गाइज कंप्लीट हो चुका है। अब गाइज हमको बैक प्रेस के अंदर एक और काम करना पड़ेगा। सो बैक प्रेस के अंदर हमारा जो जब भी बैक प्रेस होगा जब और टाइटल बार टू जब इनविजिबल होगा और टाइटल बार वन जब विजिबल ट्रू होगा, ठीक है, तब मैं जो पहला मतलब स्क्रीन वन इनिशियलाइज के अंदर जो भी लिस्ट था उस लिस्ट को गाइज हमको फिर से Colintree Listview के अंदर सेट करना पड़ेगा, नहीं तो गाइज जो सर्च लिस्ट है वही Colintree Listview के अंदर शो हो, हो, होके रहेगा, ठीक है। सो इसी वजह से गाइज यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको जो मेन लिस्ट फॉर सर्च है इसको गाइज लगा लेना है और Colintree Listview के अंदर इसको लगा देना है, ठीक है। सो इसके अंदर गाइज आपको लगा देना है। बस गाइज यहाँ पर आपका जो काम है वो गाइज हो चुका है ख़त्म। अब गाइज यहाँ पर एक और चीज़ है, मतलब जब भी Colintree Listview के अंदर क्लिक होगा तब गाइज हमको उस लिस्ट का सारा डिटेल्स गाइज स्क्रीन टू के अंदर सही तरीके से शो भी करना होगा, ठीक है। तो इसके बारे में मैं गाइज आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि वो वीडियो भी थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा, नहीं तो आप गलती कर दोगे तो बहुत सारे एरर आ जाएंगे और जो लिस्ट है वो सही तरीके से शो नहीं होगा, मतलब लिस्ट का जो डिटेल्स है वो सही तरीके से स्क्रीन टू के अंदर शो नहीं होगा, ठीक है। तो इसी वजह से गाइज मैं उसको अगले ट्यूटोरियल के अंदर आपको बताऊंगा। सो आई होप कि गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गया है तो लाइक जरूर करना, साथ साथ अगर आप हमारे channel में नए हो तो channel को जरूर सब्सक्राइब करना। सो गाइज बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।